दोस्तों, इस समय सुखोई 30 एमकेआई हमारी वायुसेना का फ्रंट लाइनर फाइटर जेट है। इस समय हमारी वायुसेना के पास 260 की संख्या में सुखोई 30 एमकेआई मौजूद हैं। सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट का इस्तेमाल हम हर रोल में कर सकते हैं। इस समय हमारे सुखोई 30 एमकेआई ही वो फाइटर जेट हैं जिनकी मदद से हम ब्रह्मोस मिसाइल के एयर लॉन्च वर्जन को फायर कर सकते हैं। हमारी वायुसेना ने ब्रह्मोस मिसाइल को फायर करने के लिए अपने 40 सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट को एचएएल से अपग्रेड कराया था और इस समय देखा जाए तो हमारे 40 सुखोई 30 एमकेआई ही ऐसे फाइटर जेट हैं जिनकी मदद से हम ब्रह्मोस मिसाइल के एयर लॉन्च वर्जन को फायर कर सकते हैं। और 40 सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की मदद से इस समय हम चाइना और पाकिस्तान का अकेले मुकाबला नहीं कर सकते हैं। इसी बात को देखते हुए अब हमारी वायुसेना की तरफ से यह फैसला लिया गया है कि हम अपने 19 नए सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट को मॉडिफाई कराएंगे, जिसके बाद हमारे ये 19 सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट अपने साथ में ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर जा सकेंगे। और इन 19 सुखोई 30 एमकेआई के मॉडिफिकेशन के बाद हमारी वायुसेना के पास उनसठ सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट ऐसे हो जाएंगे जिनकी मदद से हम चाइना और पाकिस्तान के ऊपर ब्रह्मोस मिसाइल की बारिश कर सकेंगे। इस मॉडिफिकेशन के दौरान सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट के अंदर जो अंडर कैरेज सेक्शन लगा हुआ है, उसमें जो सेंटर पाइलोन लगी हुई है, उसमें मॉडिफिकेशन किया जाएगा ताकि हमारे सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट ब्रह्मोस जैसी भारी भरकम मिसाइल को काफी आसानी से अपने साथ कैरी कर सके। और एचएएल के अकॉर्डिंग इस मॉडिफिकेशन के बाद हमारे सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट काफी आसानी से सेंटर पाइलोन में ढाई टन, टन तक की मिसाइलों को कैरी कर सकेंगे। इस मॉडिफिकेशन के पूरा हो जाने के बाद हम अपनी इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी क्रूज मिसाइल को भी अपने सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की मदद से दाग सकेंगे। और उम्मीद इस बात की की जा रही है कि फ्यूचर में इस मॉडिफिकेशन की मदद से ही हम अपनी hypersonic मिसाइलों को भी अपने सुखोई 30 एमकेआई की मदद से ही फायर कर सकेंगे। इस समय देखा जाए तो रशिया ऑलरेडी अपने सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की मदद से अपनी hypersonic मिसाइलों को फायर कर सकता है। फ्यूचर में भारत की तरफ से भी ये टारगेट रखा गया है कि हम अपने सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट की मदद से अपनी दो hypersonic मिसाइल को दाग सकेंगे, जिसमें हमारी जो पहली hypersonic मिसाइल होगी वो air to surface ballistic missile होने वाली है और दूसरी मिसाइल ब्रह्मोस 2 मिसाइल होने वाली है, जिसको हम अपने सुखोई 30 एमकेआई फाइटर जेट पर इंटीग्रेट करने वाले हैं। और इस मॉडिफिकेशन के पूरा हो जाने के बाद फ्यूचर में हमको अपनी Hypersonic मिसाइल को लगाने के लिए हमारे सुखोई 30 MKI fighter jet में और अधिक मॉडिफिकेशन नहीं करने पड़ेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको फ्यूचर में अपनी Hypersonic मिसाइल को अपने सभी सुखोई 30 MKI में लगाना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.